9 जून का दिन हमारे देश के लिए बेहत खास रहा एक तरफ जहां लगतार तीसरी बार भारत के प्रदान मंत्री चुने जाने पर ननेंद्र मोधी ने राष्टपती भवन में सपत लिया तो वहीं दूसरी तरफ T20 वर्ल्ट कव दोजार चौबिस में भारत ने पाकिस्तान क हरा दिया भारत वर्सिस पाकिस्तान मैच को लेकर हर कोई बहत एक्साइट था हाला कि स्टार खिलारियों विराट कोली और रोहिश शर्मा के जल्दी आउट होने सहित शुरुगाती जटकों के बावजूद भारतिय टीम ने शांदार वापसी करते हुए रोमांचक जीत हा मौल रहा तो वहीं बॉलिवुड में वी जमकर जश्न मनाया गया सोशल मीडिया पर तमाम सेलप्स ने भारत की जीत की बधाई दी है वहीं सधी के महनाया कमिताब बच्चे ने भारत की जीत पर अपनी खुशी जाहिर करते हुए सोशल मीडिया अकाउंट पर एक पोस्ट करते हुए लिखा है कि अरे बाप बाप भारत वसेस पाकिस्तान मैच देख रहे थे और बीच में बंद कर दिया टीवी जब लगा हार तो रहे हैं हम लेकिन अभी अचानक इंटरनेट देखा और हम जीत गए इंडिया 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 वहीं अमिताब के इंडिया इंडिया की जीत पर अपनी खुशी जाहिर करते हुए लिखा है कि चैंपियन बनेगा टीम इंडिया बता दे कि इन दिनों कार्ते कार्यान अपनी मच अवेटेट फिल्म चंदू चैंपियन को लेकर चर्चा में बने हुए हैं ये फिल्म इसी साल 14 जून को सिनेम घरों में release होने वाली है महिंशान खर्टन ने मैच को नत बाइटिंग क्लाइमेक्स बताया है मुहिंशद्दा कपूर नेवी इस मैच को लेकर अपनी खुशी जाहिर की है मुहिः पृति जिन्ता नेवी ट्वीट कर टीम इंडिया की जीत पढ़ अपनी खुशी जाहिर की उन्होंने अपने पोस्ट में लिखा है कि वाह क्या मैच है कैसी वापसी और कैसी लड़ाई एक 119 रनों का बचाव करने के लिए टीम इंडिया को पूरे अंक मिलते हैं वही कुनाल खेमू ने वी टीम इंडिया की इस जीत का जश्न जमकर मनाया है उन्होंने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर पोस्ट शेयर कर अपनी खुशी जाहिर की है बॉवी देल भी अपने दोस्तों और परिवार के साथ टीम इंडिया की जीत के जश्न में शामिल जहां सभी वीडियो का ओल पर नजर आ रहे हैं वही कल का मैच आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं चलते चलते एक जरूरी जानकारी आपको न्यूज नेशन के यूटुब चैनल पर एक जॉइन बटन देख रहा होगा इस बटन पर क्लिक करके आप चैनल की पेड मेंबर्शिप ले सकते हैं बटन पर क्लिक करके आपको इसके बारे में अधिक जानकारी मिल जाएगी एंटर्टेन्मेंट की तमाम बड़ी खवरों के लिए हमाई साथ बने रहें और देखते रहें न्यूज नेशन